हेलो दोस्तों, welcome to main point study. So आज आपकी TEST SERIES का पहला टेस्ट है अर्थशास्त्र का विकास। आंसर शीट पर आपको अपना नाम और अपना स्टेट जरूर लिखना है और ये टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड करना है, ठीक है। आपको ये सब करने के पंद्रह मिनट मिलेंगे, मतलब इन सब के आंसर करने के, नाम और स्टेट लिखने के, क्योंकि पंद्रह मिनट के बाद आप दोबारा टेलीग्राम ग्रुप पर मैसेज नहीं कर पाओगे, तो इसलिए आपको टाइम का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। और दूसरी बात यार, मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चन का मतलब नहीं समझाऊंगा, सिर्फ क्वेश्चन रीड करूँगा, ऑप्शन रीड करूँगा, और जिस बच्चे का कॉन्सेप्ट क्लियर है वही अच्छा स्कोर कर पाएगा इस टेस्ट के अंदर। ओके, एंड एक और बात, जिस भी बच्चे के फुल मार्क्स आएंगे उसकी शीट मैं यूट्यूब स्टोरी पर लगाऊंगा। आपको पता है टेन थाउजेंड कंप्लीट होने वाले हैं, उसके बाद मैं यूट्यूब स्टोरी लगा पाऊंगा। तो जिस भी बच्चे के फुल मार्क्स आएंगे उसकी जो आंसर शीट की पिक है वो यूट्यूब स्टोरी पर लगाई जाएगी। चलो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, निम्न में से किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? A Punjab, B Bihar, C Kerala, D Haryana. Next question, विकास में लोग क्या चाहते हैं? ए ज़्यादा आय, बी स्वतंत्रता, सी सुरक्षा या डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से किस देश का मानव विकास सूचकांक सबसे ऊपर है? A Sri Lanka, B Bharat, C Myanmar, D Nepal. Next question, question number four, निम्नलिखित में से किस संगठन ने मानव विकास रिपोर्ट तैयार की? ए विश्व बैंक, बी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, सी यूएन या D UNDP. Question number five, विश्व बैंक विकास के लिए देशों का वर्गीकरण करने के लिए क्या मापदंड अपनाता है? ए प्रति व्यक्ति आय, बी जीवन प्रत्याशा दर, सी साक्षरता दर या डी तीनों स्तरों का नामांकन अनुपात। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा सतत विकास का उद्देश्य है? प्रदूषण में कमी, ए हो गया ये, बी हो गया प्रति व्यक्ति आय में कमी, सी हो गया प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण, डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, कुल राष्ट्रीय आय तथा डैश के भाग को प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। किसके भाग को? कुल उत्पादन, कुल जनसंख्या, सी हो गया आपका शुद्ध राष्ट्रीय आय, डी हो गया सकल राष्ट्रीय अनु उत्पादन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, यानी राष्ट्रीय विकास के लिए क्या आवश्यक है? ए सकल राष्ट्रीय उत्पादन में वृद्धि, बी गरीबी को कम करना, सी आय एवं संपत्ति की असमानता को कम करके प्रत्येक के जीवन स्तर को ऊंचा उठाना, या डी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, केरल में शिशु मृत्यु दर कम है, इसके लिए निम्नलिखित में से कौन सा कारण सही है? वहां आधारभूत स्वास्थ्य तथा शैक्षिक सुविधाएं का पर्याप्त प्रावधान है, ये हो गया आपका option number A. Option number B है वहां के प्रति व्यक्ति आय अधिक है, ऑप्शन नंबर सी है वहां प्राकृतिक संसाधन है, या ऑप्शन नंबर डी केरल की सरकार बहुत कुशल है।
क्वेश्चन नंबर टेन, साक्षरता दर क्या है? ए दसवीं पास छात्रों की संख्या, बी पढ़े लिखे लोगों की संख्या, सी सात वर्ष और उससे अधिक आयु के लोगों में साक्षर जनसंख्या का अनुपात, या डी उपयुक्त सभी। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ, निम्नलिखित में से किस किसे औसत आय भी कहा जाता है? ए राष्ट्रीय आय, बी प्रति व्यक्ति आय, सी कुल आय, डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसी वर्ष में पैदा हुए हजार जीवित बच्चों में से एक वर्ष की आयु से पहले मर जाने वाले बच्चों का अनुपात कहलाता है, क्या कहलाता है? ए जन्म दर, बी लिंगानुपात, सी शिशु दर, शिशु मृत्यु दर और डी मृत्यु दर। ठीक है, इसे मृत्यु दर कर लेना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, यूएनडीपी की फुल फॉर्म बताइए। ठीक है, ये आपको वन वर्ड में आंसर देना है, मतलब डेफिनेशन फुल फॉर्म लिखनी है उसकी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, बीएमआई की फुल फॉर्म बताइए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बीएमआई को निकालने का फॉर्मूला बताइए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी, ये सारे के सारे सही और गलत है, आपको बताना है सही कौन सा है गलत कौन सा है। पर्यावरण को नुकसान पहुंचा पहुंचाए बिना किया जाने वाला विकास धारणीयता होता है, सही या गलत। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, औसत आय को राष्ट्रीय आय भी कहा जाता है, सही या गलत, आंसर करना है आपको। क्वेश्चन नंबर एटीन, औसत आय और प्रति व्यक्ति आय दोनों एक ही तरह की अवधारणाएं है, सही या गलत। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आर्थिक विकास मानवीय विकास का एक प्रमुख तत्व है, सही या गलत, आंसर करना है आपको। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निजी स्कूल सार्वजनिक सुविधाओं में आते हैं, सही या गलत। मैं क्लियरली बता दूं, ये टेस्ट उतना इजी नहीं है जितना आपको लग रहा है। आप आंसर करोगे आपको पता चलेगा, क्वेश्चन देखकर आपको पता ही चल गया होगा। तो इसका आंसर आपको जल्दी से जल्दी मेरे को टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड करना है, ठीक है, वहाँ पर आपको पता चलेगा कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। ठीक है, तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।